बीरबल, क्या एक तिनके के सहारे कोई नदी पार कर सकता है? जी हाँ, कर सकता है। ठीक है, जो तिनका हाथ में लेकर नदी पार करेगा, वो एक दिन के लिए बादशाह बनेगा। मैं कर सकता हूँ, पर आप पहले मुझे बादशाह बनाइए। मेरा हुक्म है कि आज पूरा दिन तुम राज्य के बादशाह हो। सैनिकों, तुमने सुना ना कि अब मैं बादशाह हूँ। मैं नदी में कूद रहा हूँ। नहीं हुजूर, हम आपको नहीं कूदने देंगे। बीरबल को सैनिक पकड़ रहे हैं और वो छूटकर कूदना चाह रहा है। इतने में नदी पार नाव पहुँच गई। लो, नाव नदी के किनारे आ गई, तुम हार गए। नहीं हुजूर, तिनके के सहारे ही तो बादशाह के पद पर नियुक्ति की और सैनिकों ने मुझे कूदने नहीं दिया। <laughs> बीरबल, तुम्हारी होशियारी के आगे कोई आदमी नहीं जीत सकता। बीरबल अपनी होशियारी के कारण ही तो प्रसिद्ध हैं। इस कहानी में अनेक नाम आए हैं, अब उन्हें पढ़ते हैं। जैसे बीरबल, तिनका, सहारा, नदी, हाथ, दिन, बादशाह, हुक्म, राज्य, सैनिक, नाव, किनारा, पद, नियुक्ति, होशियारी, आदमी, जीत। ये सभी व्यक्ति, वस्तु, स्थान और भावों के नाम हैं। संसार में ऐसी कोई वस्तु नहीं जिसका कोई नाम न हो। वस्तुओं के इन्हीं नामों को व्याकरण में संज्ञा कहते हैं। अतः हम कह सकते हैं, जो शब्द किसी वस्तु, व्यक्ति, स्थान, प्राणी और भाव आदि के नाम का ज्ञान कराते हैं, उन्हें संज्ञा कहते हैं। संज्ञा के तीन भेद होते हैं। संज्ञा के भेद, व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा, भाववाचक संज्ञा। व्यक्तिवाचक संज्ञा, गीता एक पहलवान है, कुतुब मीनार दिल्ली में है, श्री रामनाथ कोविंद हमारे चौदहवें राष्ट्रपति हैं। यहाँ आए रंगीन शब्द व्यक्ति, भवन, वस्तु, स्थान के नाम हैं। अतः हम कह सकते हैं किसी व्यक्ति, प्राणी, वस्तु, स्थान या पदार्थ के नाम को व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। व्यक्तिवाचक संज्ञा के अन्य उदाहरण, व्यक्तियों के नाम मैरी कॉम, विश्वनाथन आनंद, ममता आदि। स्थानों के नाम दिल्ली, पटना, लखनऊ, गोवा आदि। खेलों के नाम हॉकी, क्रिकेट, बैडमिंटन आदि। त्योहारों के नाम दीपावली, क्रिसमस, ईद, गुरु पर्व आदि। दिनों के नाम सोमवार, मंगलवार, बुधवार आदि। महीनों के नाम जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल आदि। जातिवाचक संज्ञा, विद्यार्थी पढ़ रहे हैं, पशु मैदान में चर रहे हैं, लड़के ने फल खरीदे। यहाँ विद्यार्थी, पशु, लड़के, फल किसी विशेष नाम के विषय में नहीं, बल्कि पूरी जाति के विषय में बता रहे हैं। जो शब्द किसी प्राणी, वस्तु या स्थान की जाति को बताते हैं, उन्हें जातिवाचक संज्ञा कहते हैं।
जातिवाचक संज्ञा के अन्य उदाहरण, वस्तु, पुस्तक, फूल, फल आदि, प्राणी, स्त्री, पुरुष, पशु पक्षी आदि, स्थान, गाँव, शहर, विद्यालय, पहाड़ आदि। भाववाचक संज्ञा, खेतों में हरियाली है, सुंदरता सबको अच्छी लगती है, जीतने से खुशी मिलती है। यहाँ हरियाली, सुंदरता, खुशी शब्द किसी भाव या गुण के नाम है। हम इन्हें छू नहीं सकते, केवल अनुभव कर सकते हैं। ऐसे संज्ञा शब्द भाववाचक संज्ञा कहलाते हैं। अतः हम कह सकते हैं, जो शब्द किसी भाव, गुण, दोष या अवस्था को बताते हैं, उन्हें भाववाचक संज्ञा कहते हैं। भाववाचक संज्ञा के अन्य उदाहरण, मित्रता, बचपन, बुढ़ापा, स्नेह, मिठास, सजावट, अपनापन आदि। याद रखें, संसार में प्रत्येक वस्तु का एक नाम होता है। नाम संज्ञा होते हैं। किसी प्राणी, स्थान, वस्तु और भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। संज्ञा के तीन भेद होते हैं, व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा और भाववाचक संज्ञा। प्राणी, वस्तु, स्थान के नाम को बताने वाले शब्द व्यक्तिवाचक संज्ञा कहलाते हैं। किसी वस्तु, प्राणी या स्थान की जाति को बताने वाले शब्द जातिवाचक संज्ञा कहलाते हैं। किसी भाव, गुण, दोष या अवस्था को बताने वाले शब्द भाववाचक संज्ञा कहलाते हैं।